अस्सलाम वालेकुम नमस्ते दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं इस वक्त अपने मोबाइल स्क्रीन पर आपके सामने एक येलो कलर का अम्ब्रेला स्कर्ट नज़र आ रहा होगा, सरारा स्टाइल। इसको हमने इसकी कटिंग की है, स्टिचिंग की है और ये आपके सामने स्टिच किया हुआ नज़र आ रहा होगा। चलिए इसकी हम आपको कटिंग दिखा दे रहे हैं। स्टिचिंग का वीडियो नेक्स्ट में डाल देंगे। जैसे कि ये इसका घेरा है, आप देख रहे हैं, इसका लुक शरारे की तरह है और इसको आप लहंगा भी कह सकते हैं। तो आइए चलिए फिर इसकी कटिंग दिखाते हैं।
वालेकुम नमस्ते दोस्तों। आज हम कटिंग करने जा रहे हैं एक अम्ब्रेला स्कर्ट, जिसकी लेंथ है उनतालीस इंच और इसकी वेस्ट है थर्टी फोर। इसमें लास्टिक नहीं है, ये एक नाड़े वाला स्कर्ट है। इसको आप लहंगा भी कह सकते हैं, शरारा भी कह सकते हैं। फ़िलहाल ये स्कर्ट की कटिंग हम करने जा रहे हैं और इसका जो कपड़ा है वह तीन मीटर है। ये कैसे कटिंग होगा ये हम आपको बताने जा रहे हैं। इस तीन मीटर कपड़े को हमने हाफ कर लिया है। डेढ़ मीटर की लेयर लेंथ इसकी आ रही है और इसको एक सिरे से दूसरे सिरे को हमें बराबर कर देना है। जैसा कि आप देख रहे हैं, इस तरह से इसको बराबर कर लीजिए। घेरा ज़्यादा होने की वजह से पूरा घेरा नहीं आ रहा है, फिर भी हम कोशिश कर रहे हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, कपड़े की लेंथ ज़्यादा होने के कारण हम इस पे समझा नहीं पा रहे हैं, इसीलिए हम इसको एक पेपर पे आपको समझाने जा रहे हैं। जैसे कि ये हमारा मान लीजिए तीन मीटर कपड़ा हो गया, इसको डेढ़ मीटर की लेंथ से हमने इसको बराबर से जमा लिया। अब इसको जो हम कटिंग करने जा रहे हैं, पंद्रह इंच इसकी लेंथ होगी। आप जब अपनी कटिंग करें, पंद्रह इंच की जगह चालीस रख सकती हैं, बयालीस रख सकते हैं, जो भी रखना चाहें। और सोलह इंच इसका कमर है, लेकिन क्योंकि हम इसको छोटा काट रहे हैं, इसको आठ इंच देंगे। अब ये कैसे कटेगा ये हम आपको बताने जा रहे हैं। जैसे कि इसमें सोलह इंच हमको कमर लेनी है, अब इसको हमको काटनी है छोटा होने के कारण आठ इंच। तो आठ इंच पर आप इसको साढ़े पाँच इंच से ऐसे निशान लगा लीजिए मार्का से, साढ़े पाँच, साढ़े पाँच, साढ़े पाँच। ये हमारा निशान लगकर तैयार हो गया। अब ये गोलाई इस तरह से नहीं कटेगी, आकार लेते हुए साढ़े पाँच साढ़े पाँच साढ़े पाँच कटेगी। और हमको ये चाहिए आठ इंच, ये आ रहा है हमारा सवा चार इंच। सवा चार इंच में क्वार्टर इंच यहाँ से इसका मार्जिन जाएगा और कटने के बाद ये हमारा आठ इंच बेल्ट आएगा। अब इसकी लेंथ देखनी है, फर्ज जैसे कि एक इंच इसका हम बेल्ट रखेंगे, फुल साइज़ में आप दो इंच भी रख सकते हैं, ढाई इंच भी रख सकते हैं। एक इंच रखने के बाद हमको चाहिए पंद्रह इंच लेंथ, तो पंद्रह इंच का ये यहाँ पे लगाएंगे मार्क। और अगर आपको नीचे बकरम लगाना है तो हाफ इंच बढ़ा सकते हैं, और ज़्यादा मोड़ना है तो आप इसको कम से कम डेढ़ इंच लेंथ इसकी बढ़ा सकते हैं। अब ये हमारी लेंथ आ गई पंद्रह इंच, इधर आ रही है पंद्रह इंच। पंद्रह इंच ये यहाँ से एक निशान हम लगाएंगे और थोड़ी थोड़ी दूर पर पंद्रह पंद्रह इंच निशान लगाते हुए इसका मार्का हम पूरा कर लेंगे। ये हमारा चौक से निशान लग चुका है और अब हम करने जा रहे हैं इसकी कटिंग। निशान हमने लगा लिया है और अब इसकी यहाँ से हमको गोलाई देनी है। जैसा आप देख रहे हैं इस तरह से गोलाई दे लीजिए और उसके बाद इसको यहाँ से कटिंग कर दीजिए। ये हमने इसकी कटिंग कर ली है और यहाँ से काट लीजिए आप बेल्ट। कटिंग होने के बाद ये कुछ इस तरह से आएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं, हम आपको पूरी तरह दिखा दे रहे हैं। ये इस तरह से कटने के बाद आएगा। यहाँ से आपका बेल्ट लगेगा, यहाँ से जिप लगेगी, यहाँ से चाहें तो आप बकरम दे सकते हैं, चाहें तो आप कोई भी खूबसूरत सी लेस दे सकती हैं। ये हमारा अम्ब्रेला स्कर्ट या इसे लहंगा कह सकते हैं या गरारा शरारा, जो भी आप कहना चाहें, ये कट कर तैयार है। इसी आकार में इसको भी हम काटेंगे, लेकिन इसकी लेंथ ज़्यादा है। दूसरी बात ये है, आप लोग हमको कमेंट करके पूछते हैं कि कटिंग समझ में नहीं आई। कटिंग का जब हम वीडियो बनाते हैं वो लंबा होने के कारण आप लोग देखते हैं नहीं, तो वीडियो लंबा देखने की आदत डालें। हम ज़्यादा से ज़्यादा लंबी वीडियो बनाएंगे और हर चीज़ की आपको जानकारी देंगे। अब इसी तरह से इसको कटिंग करने जा रहे हैं। देख रहे हैं इसकी लेंथ है उनतालीस इंच और इसका वेस्ट है चौंतीस इंच।
तो चौंतीस इंच के हिसाब से इसको हमने, इसको आठ भाग में हमने कपड़े को मोड़ लिया है और इसकी लेंथ हमारी आ रही है उनतालीस इंच। दो इंच यहाँ से हम इसका बेल्ट देंगे और ये हमारी साढ़े उनतालीस इंच, क्योंकि इसमें हम बकरम लगाएँगे या खूबसूरत सी लेस लगाएँगे। अब आप देख रहे हैं इसको हमने यहाँ से अड़तीस इंच निशान लगा लिया है, अड़तीस इंच अड़तीस इंच। अब इसको यहाँ से हम इस तरह से ये एट पल्ले हैं, इसको हम बराबर रखकर कटिंग किए दे रहे हैं। ये नीचे का घेरा हमारा कट गया है। अब इसकी ऊपर की वेस्ट कैसे काटनी है वो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। जैसे कि इसकी हमारी वेस्ट है चौंतीस इंच, हाफ आएगा सत्रह इंच, तो यहाँ से हम सवा दस इंच देंगे। सवा दस इंच देने के बाद इसको हम कटिंग कर लेंगे। इसको काटने के बाद इसको पूरी तरह से खोल लें। खोलने के बाद ये इस तरह से आपको नज़र आएगा। जैसे कि अभी हमने एक पेपर पर कटिंग आपको बताई है, सेम ये उसी तरह से कटा हुआ है। अब इसको हम थोड़ा सा घेर इस साइड में कर ले रहे हैं। लेंथ इसकी आएगी उनतालीस इंच, दो इंच का बेल्ट आएगा और नीचे इसके हल्का सा कपड़ा बकरम देकर या इसमें लेस देकर बढ़ा लिया जाएगा। ये हो गया। अब इसकी बेल्ट हमको चाहिए वेस्ट चौंतीस इंच, ये हमको चाहिए साढ़े आठ। जैसा कि आप देख रहे हैं ये साढ़े आठ इंच आ रही है। जो इसमें मार्जिन का हिस्सा है वो जब इसमें बेल्ट अटैच करेंगे तो वो हल्का सा ये तन जाएगा, वो बराबर आ जाएगा। अब हम इसका बेल्ट काटने जा रहे हैं। ये ऊपर का बेल्ट हमने काट लिया है। जैसा कि बेल्ट हमको चाहिए सत्रह इंच और ये हमने इसकी कटिंग की है अट्ठारह इंच। सत्रह इंच यहाँ से काटने के बाद जो भी बचेगा वो कपड़ा इसको अंदर मोड़ दिया जाएगा और इस तरह से ये डबल जैसे पेटीकोट में लगता है उस तरह से नारे वाला बेल्ट ये लग जाएगा। जब आप लोग चाहेंगे इसकी स्टिचिंग की भी वीडियो हम डाल देंगे, लेकिन आज जो हम दिखा रहे हैं केवल कटिंग की ही वीडियो अपलोड कर रहे हैं।